वेलकम बैक तो माई यूटूब चानल इस तपेश यादव गाइस होप यह डूइंग वेल कैसे हैं आप लोग और आज का यह जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक का उपर बात करना चाहता हूं कि जो लोग भी लुटेंट बिजापर इदर जौप सर्च करने आ रहे है ौछ करने के लिए दुबाई में जुबार एंग बचल से यह जो लोग इदर आना चाहते हैं जौब करने के आपको पहले तो उस फिल्ड में experience होना बहुत जरूरी है ठीक है ऐसे ही आप freshers मत आ जाओ ठीक है जब भी आप freshers आते हो तो आपको उतना अच्छा package नहीं मिलता है आपको environment का पता नहीं चलता है कि कैसे मेरे को काम करना है लोगों के बीच में ठीक है क्योंकि इधर different types of job है different types of company है different types of people है सबके साथ आपको मिलजूल के रहना है ठीक है तो आप कोशिस करो कि home country में ही आपको कोई 2-3 साल का experience लेकर आप इधर आओ ठीक है और आप चाहे पाकिस्तान से हो इंडिया से हो बंगलादेश से हो नाइजिरिया से हो इजिप्ट से हो कहीं से भी हो आप जब भ एक रोक्स बोथ आप कारी करो ठीक है हो सके तो अपना जो अगर आप बैचलर हो अगर आप मास्टर डिग्री आपके पास पीएसडी है इलेक्ट्रोनिक्स इंजिनिरिंग का सर्टिफिकेट से तो आप कोसिस करो कि आप एटेस्टेट कराके लाओ कि कि वीजा का जब स्टै आपका मैनेजर का वीजा है तो मैं और एक बात बताना चाहता हूं कि इधर इंडिया पाकिस्तान बंगलादेश से जितने भी बैचलर्स जितने भी आदमी लोग इधर आते हैं जॉब सर्च करने तो कोसिस करते हैं कि वह दुबई में ही सार्जा में अबू धाभी में उनक नहीं मिल पा रही है तो आप कोसिस करो कि UAE के जो बाकि स्टेट्स हैं वहाँ भी ट्राइब करने को जैसे आपका रशल खेमा हो गया अजमान हो गया अलकूज हो गया इन सब जगहों पे इंडस्ट्रिल एरिया सार्जा हो गया इन सब जगहों पे आपको जॉब मिल से और उन सब कंपनीज में जॉब लेने के लिए आपको पांदर साल का एक्सपिरियेंस होना बहुत ही जरूरी है तो अगर दुबई में आपको नहीं मिलता है जॉब तो आप कोसिस करो कि बाकी स्टेट्स में बाकी रशल खेमा अजमान उमल कुईन अलकूज में आप ट्र अपड्रेस में आओ ठीक अपना सीवी को अच्छे से मतलब फॉर्मिलिटीज में आप सजा कर आओ ठीक है जब इंटर्विव और आपका सीवी देखता है तो गौर करता है कि आपका एक्सपिरियेंस क्या है आप कहां पे काम किये हो आपका एडूकेशन क्या है ठीक है तो इन सब चीजों का आप ध्यान दे अपने सीवी के अंदर ठीक है और इंटर्विव और आपसे जितना पूछता आप उतना ही आप सरल भासा में इसी लैंग्वेज में बताए ठीक है और मैं बोलूंगा कि बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो हर कंपनी में अपना सीवी र को देख कर आते हैं तो देखिए प्रॉब्लम नहीं है आप सीवी हर कंपनी में जाके दो बट वह अगर प्रॉपर जगह पे अगर वह नहीं जा पाएगा तो फिर आपका सीवी देने का फाइदा नहीं है ठीक है तो आप कोसिस करो की एचर का नंबर मिल जा है किसी भी कंप इंक्वाइरी करो तो आपके लिए फाइदा करेगा ठीक है और एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूं कि जितने भी बैचलर से अगर उनको 10-15 दिन या 20 दिन के अंदर अगर जॉब नहीं मिलता है तो वह थोड़ा सा डिस्वाइंट हो जाते हैं कि ऐसा बिलकुल नहीं है तो कोसिस करते रहना आपको जरूर जॉब मिलेगी ठेक है और कोसिस करो कि जितना जल्दी अगर आप आज आओ दुबाई के अंदर जॉब अगर आपको करना है तो क्यूंकि अमरिकन जो नया जो वेरियंट निकला है वाइरस वह भी तेजी से फैल रहा है एवेई ने हा आप बैंड कर दिया गया है क्योंकि उस साइड में ज्यादा ओमरिकन वाइरस निकल रहा है ठीक है तो यह मेरा वीडियो आप बताओ कि आपको कितना हेल्फुल लगा एंड प्लीज लाइक से रहें सब्सक्राइब मैं यूट्यूब चैनल थैंक यू